इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये email extractor टूल जो है कैसे आपको यूज़ करना है, कैसे आप अपने बल्क में ईमेल जो है निकाल सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम चलते हैं गूगल पर और यहाँ पर हम लिखते हैं जैसे कि दिल्ली gmail डॉट कॉम या याहू डॉट कॉम, जो भी आपको चाहिए वो हमने यहाँ पर डाल दिया है। अब देखो क्या होगा, ये इस तरह का आपको जो पेज है इसको कंट्रोल ए कर लेंगे पहले, कंट्रोल ए कंट्रोल सी, तो ये हमारा रॉ डेटा कॉपी हो गया है। यहाँ पर हम इसको पेस्ट कर लेते हैं। तो अब इसमें क्या होगा कि ये उल्टा सीधा जो भी डेटा पड़ा हुआ है इसमें से ये आपका जीमेल एट द रेट की बेस पे इसमें ईमेल आईडी को एक्सट्रैक्ट करेगा और बाहर निकाल कर दे देगा। चलिए यहाँ पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करते ही क्या हुआ, इसने सारी ईमेल आईडी हमें निकाल कर दे दी है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है ना। कुछ कुछ ईमेल आईडी डुप्लीकेट भी हैं, देखो ये भी यहाँ पे भी आ गई, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी आ गई। इसका भी अभी आपको सॉल्यूशन बताता हूँ। तो यहाँ पर आप इसको कॉपी करेंगे क्लिक करके और आप अपने नोटपैड में जहाँ पर भी आपको पेस्ट करना है वहाँ जाकर आप इसको एक्सेल में, नोटपैड में या वर्ड में पेस्ट कर देंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ काम की और बताता हूँ, आप ये वाली वीडियो देख लेना, इसका लिंक मैंने नीचे दे दिया है। इस वीडियो में मैंने बताया कि, कि आप गूगल से कैसे ईमेल जो है स्क्रैप कर सकते हैं, अनलिमिटेड ईमेल कैसे ढूंढ सकते हैं। फॉर एग्जांपल डॉक्टर के आपको चाहिए, आपको हॉस्पिटल के चाहिए, आपको हार्डवेयर वालों के चाहिए, लैपटॉप वालों के चाहिए, मतलब जो भी है ना। तो आप क्या करेंगे, ये वीडियो देख लेना, आपके समझ में आ जाएगा कैसे आप गूगल से ढूंढ सकते हैं। ढूंढने के बाद आपको बस ये इस तरह से डेटा आपको ये कॉपी करना है, यहाँ पर पेस्ट करना है, फिर एक्सट्रैक्ट करना है और आपके ईमेल जो है मिल जाएंगे आपको। लेकिन कॉपी पेस्ट करने से पहले आप देखो, मैं कॉपी कर लेता हूँ। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें डुप्लीकेट जो ईमेल है वो रिमूव करेंगे। तो डुप्लीकेट के लिए इस पर होम पेज पे आप चले जाना और यहाँ पर आपको मिलेगा रिमूव डुप्लीकेट्स वाला टूल। यहाँ पर इसको भी मैं न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ और अब आप वन क्लिक में अपने डुप्लीकेट वैल्यूज़ जो भी हैं वो रिमूव कर सकते हैं। देखो यहाँ मैं पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है, कितनी 79 यहाँ पर ईमेल्स अभी दिखा रहा है। जैसे मैं रिमूव करूँगा तो अब देखो 73 बचे हैं, यानी कि 6 इसने रिमूव कर दिए हैं जो डुप्लीकेट थे। देखो फर्स्ट वाला ही डुप्लीकेट आपको 3 बार दिख रहा था तो इसने इसको भी रिमूव कर दिया। इसी तरह से जितने भी आपको डुप्लीकेट थे वो रिमूव हो चुके हैं। अब आप इसको कॉपी करेंगे और अपने वर्ड में, एक्सेल में, पावर पॉइंट में, जहाँ पर भी आप इसको पेस्ट करना चाहें वो पेस्ट कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है ना। काफ़ी काम का टूल है। इस टूल को आप बुकमार्क कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर मैंने ये बुकमार्क कर रखे हैं। और इस टूल को आप अपने दोस्तों के साथ और इस टूल को आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी हेल्प मिल जाए।